हेलो दोस्तों, नमस्ते। My Universe Tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। Radhe Radhe। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ ये है आपके पार्टनर की एनर्जी दोपहर की, उनका मूड, एक्शन, उनका फीलिंग्स क्या है आपके लिए। कांटेक्ट में हो, नो कांटेक्ट में हो, सेपरेशन में हो, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो, सबके लिए है। आपके क्रश लवर हैं, सोलमेट है, ट्विन है या हस्बैंड है, वाइफ है, सबके लिए, ठीक है। तो चलिए आज दोपहर की एनर्जी में देखती हूँ कि आपके पार्टनर की एनर्जी क्या है और उनके मन में क्या है और उनका एक्शन क्या है। चलिए रिलैक्स हो जाइए, इंटेंशन सही रखें, बी पॉजिटिव, बी स्ट्रांग। जय कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। जय कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। हर हर महादेव, जय काशी विश्वनाथ की जय, हर हर महादेव। चलिए बी पॉजिटिव और अपने पर्सन के बारे में सोचना है, लेकिन मन में इंटेंशन सही रखना है और जो आपकी एनर्जी है उसको देखिए कि कौन सी एनर्जी आपसे रेजोनेट करती है। कलेक्टिव रीडिंग है डियर, सारे साइन के लोग देख सकते हैं। कलेक्टिव रीडिंग कभी किसी को पूरी रेजोनेट करती है, किसी को थोड़ी करती है। हो सकता है कोई लोग सेपरेशन में, नो कांटेक्ट में, तो कुछ लोग व्यूअर्स आपको नहीं भी होती हो, बट अपनी एनर्जी को फील किया करें, क्योंकि ये हमेशा मैं कहती हूँ ये कलेक्टिव रीडिंग है, है ना, पर्सनल रीडिंग नहीं है। मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना हो डियर तो मैं ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए और कमेंट में ना लिखे। ईमेल आईडी करते हो डायरेक्ट बात हो जाती है, मैसेज हो जाता है, लेकिन आप कमेंट में लिखते हो तो देर से मैं देख पाती हूँ, ठीक है। और जवाब मैं वहाँ दूंगी, कमेंट में नहीं दे सकती, है ना, तो आप ईमेल आईडी पे ही कांटेक्ट करें। चलिए, ओम चैंटिंग, पीस और शांति बैलेंस के लिए, इंट्यूशन पावर स्ट्रॉन्ग करने के लिए, अपनी स्ट्रेंथ में आने के लिए, सच झूठ की परख आपको अच्छी होती है कि कौन इंसान आपके लिए अच्छा है, कौन इंसान आपके लिए गलत है। आप डिसीजन ले सकते हो, डिवाइन से कनेक्ट कर सकते हो, अपने आप को स्ट्रांग बना सकते हो और आप गॉड से, यूनिवर्स से आप बातचीत भी कर सकते हो इंट्यूशन के माध्यम से, ठीक है। आपका इंट्यूशन पावर इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि हर चीज़ आपको अपने आप ही पता चलने लगेगा, ठीक है। तो ओम चैंटिंग और ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करें। अगर आप अलग रिलीजन के हो तो बाबू आपके अपने इष्ट होंगे, गॉड होंगे, उनको आप प्रेयर प्रार्थना कर सकते हो, ठीक है। स्वास्तिक, स्वास्तिक सुख शांति और समृद्धि के लिए, तरक्की के लिए, उन्नति के लिए, वीनस को स्ट्रांग करने के लिए और रिलेशनशिप को भी स्ट्रांग बना सकते हैं, फैमिली को प्रोटेक्शन दे सकते हैं, हम अपने घर परिवार को प्रोटेक्शन दे सकते हैं। अगर हमें घर में कहीं निगेटिविटी लग रही है, चाहे वो किचन हो, स्टडी रूम हो, आपके घर के टेम्पल हो, मेन डोर पे, तो आप स्वास्तिक बना सकते हो, ठीक है। चलिए देखती हूँ आज दोपहर की एनर्जी, उनके मन में क्या है आपके लिए। ऑल आर्कन दिव्य शक्ति गाइड करे, राधा रानी गाइड करे, ऑल आर्कन दिव्य शक्ति गाइड करे। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। चलिए बिल्कुल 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 आपको अपने पर्सन के बारे में सोचना है और मेरे guidance को फॉलो करना है। अगर आप बिल्कुल टूट चुके हो, हार चुके हो, सेल्फ लव करना है तो ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपको न्याय वहीं से मिलेगा, मेडिटेशन से और सेल्फ लव से, ठीक है। मुझसे guidance लेनी हो तो मेरे से आप पर्सनल रीडिंग बुक करा सकते हो। चलिए तो स्टार्ट हो जाती हूँ, स्टार्ट करती हूँ आपके पार्टनर की एनर्जी। हम्म, पहली एनर्जी डियर यहाँ पे इंग और यांग की है। आप लोग का जो कनेक्शन है एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है, ठीक है। इंग और यांग की एनर्जी यहाँ पे आई है, आप देख सकते हो। जो सॉरी ऐसे हो गया, बैठे ना। तो पहली एनर्जी इंग और यांग, शिव और शक्ति, यानी आप लोग सोलमेट, आप लोग का रिलेशनशिप है या फिर ट्विन सोल हो सकते हो, है तो आपका स्पिरिचुअल कनेक्शन और पास्ट लाइफ कनेक्शन, ठीक है। इस वक्त देखा जाए तो आपके पार्टनर के ऊपर फैमिली प्रेशर स्ट्रांग है, ठीक है। और यहाँ पे फैमिली प्रेशर के साथ साथ पेरेंट्स इशू जो है ये बहुत स्ट्रांग है। लेकिन ये पर्सन आपके लिए कहीं ना कहीं इनकी डीप फीलिंग्स है कि ये आपको लेकर सोच रहे हैं, ठीक है। और थोड़ा थोड़ा इनके अंदर ना डियर, कभी कभी जैसे आप किसी इन पर डाउट करते हो, भ्रमित हो जाते हो, उसी प्रकार आपके पर्सन भी कभी कभी डाउट की एनर्जी में आते हैं, कभी भ्रमित, कभी निगेटिविटी उनको कंट्रोल करती है। लेकिन यहाँ पे इस पर्सन को ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे आप उन्हें खुशी देते हो और कोई नहीं, जितना आप उन्हें समझते हो और कोई नहीं।
आपके लिए फीलिंग्स स्ट्रांग है। कुछ व्यूअर्स आप लोग की तरफ कॉल मैसेज हुई है, बातचीत हुई है, ये आपसे मिलने की प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन ये बात करते हैं तो इस पर गुस्से से ही बात करते हैं। आपको ब्लॉक करके भी रखा हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं जो ब्लॉक करके आपके पार्टनर ने रखा है वो सिर्फ आपको स्पाइक करते हैं, खुद को कंट्रोल करते हैं। ठीक है, प्यार इमोशंस है, हो सकता है कि कुछ कंट्रोलिंग एनर्जी हो, निगेटिविटी एनर्जी हो, ठीक है, लेकिन उनके जो मन में चल रहा है चेंज, चेंज करना है, रिश्ते को सुधारना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ एनर्जी ऐसी भी है डियर कि कुछ व्यूअर्स आपके रिलेशनशिप को तोड़ने की कोशिश, आप दोनों को अलग करने की कोशिश, लेकिन कुछ लोग यहाँ पे इक्का दुक्का ऐसे भी लोग हैं जो कहीं ना कहीं उन्हें समझा रहे हैं इस रिश्ते को लेकर, आपको लेकर, क्योंकि जो भी समझा रहा है, क्योंकि देख रहा है आप दोनों में काफी दूरियाँ बढ़ चुकी है और कोई नहीं चाहता है कि आप दोनों एक हों, ठीक है, लेकिन कोई यहाँ पे है जो इन्हें समझा रहा है इस रिश्ते को लेकर, लेकिन हो सकता है ये इस वक्त इनसिक्योर है, है ना। देखिए कभी-कभी गुस्सा भी आ रहा है इनको, ये जो दुनिया बढ़ी है ना और आप बदले हो ना, तो इनके अंदर भी गुस्सा आ रहा है। ऐसा नहीं है कि चुप रहते, बातचीत नहीं करते, ये खोए रहते हैं, लेकिन इनके ऊपर फैमिली प्रेशर है। कभी-कभी इन्हें घबराहट होती है डियर, कभी-कभी इन्हें दर्द महसूस होता है, कभी इनकी फीलिंग्स बहुत आपके लिए पॉजिटिव होती है, कभी-कभी ओवर थिंकिंग भी करते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर ऐसे भी हैं जो ईगो आपको दिखा रहे हैं, बट ईगो दिखा रहे हैं, अंदर से ये बिल्कुल सॉफ्ट है। ये Pisces, Cancer, Scorpio, Libra, Aquarius, Gemini की एनर्जी है यहाँ पे स्ट्रॉन्ग। टॉरस भी है, सैजिटेरियस भी है, लियो भी स्ट्रॉन्ग है। इन्होंने आपको दिल दुखाया है, ठीक है, थोड़ा इनसिक्योर महसूस कर रहे हैं, लेकिन इनके मन में है रिश्ते में सुधारना है और एक नई शुरुआत करनी है। लेकिन कहा जाए तो मिलन तो होकर रहेगा, इस रिलेशनशिप में आगे अच्छा स्ट्रांग बॉन्ड भी बनेगा, बट यहाँ पे जो कंट्रोलिंग नेचर की जो फीमेल महि-, फीमेल जो महिला है, जो भी हैं, वो आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा दर्द दे रही हैं, कंट्रोल कर रही हैं और उनको मैनिपुलेट भी कर रही हैं, ठीक है। लेकिन ये पर्सन के ऊपर जो प्रेशर है, इस वजह से कहीं ना कहीं वो डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं बात जब भी हो रही है तब भी फाइटिंग हो जा रही है, बात जब भी होती है फाइटिंग हो जाती है। फिर किसी ना किसी वजह से मैं देख पा रही हूँ कि आपके और पार्टनर के बीच में टावर मूवमेंट आया है।
और ये एनर्जी में उतार चढ़ाव हो रहा है, क्योंकि अगर ये आपके सच्चा प्यार है और उनके लाइफ में कोई टॉक्सिक है या हो सकता है कोई इनको थर्ड पार्टी सिर्फ मैनिपुलेट करती है, तो ये एनर्जी बता रहा है कि वो आपसे सच्चा प्यार करते हैं। अगर आपको ऐसा शो कर रहे हैं कि मैं अपने लाइफ में बहुत खुश हूँ, डियर बिल्कुल नहीं। अगर ये खामोश है, बिल्कुल खुश नहीं है, ये सिर्फ दिखावा है, ऊपरी दिखावा, अंदरूनी टूट चुका है ये बंदा या बंदी। और यहाँ पे कुछ के पार्टनर आपसे मिलना भी चाहते हैं, लेकिन इनसिक्योर है, मैं क्या करूं, बेबस है, बेबसी की एनर्जी है, प्यार बहुत है, प्रॉब्लम्स भी दिखाई दे रहे हैं। इस वक्त जैसे एक मन में डर भी है डियर, ठीक है, और मजबूर भी हैं, क्योंकि आपको ये खोना भी नहीं चाहते हैं। देखिए डियर, यहाँ पे कुछ वर्ष मुझे लगता है कि अपने ऊपर ज़्यादा फोकस करने लगे हो, ठीक है, अपने जॉब पर, अपने करियर पर, ठीक है, इस तरह की एनर्जी है। लेकिन ये फ्यूचर को लेकर जरूर सोच रहे हैं, आपके साथ लंबा जाना चाहते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात ये आपको खो ना दें, क्योंकि इस वक्त ये आपको या ना पैम्पर कर पा रहे हैं, ना आपकी मदद कर पा रहे हैं, ना ही वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले पा रहे हैं। कभी कभी इन्हें लग रहा है डियर ये सच्चा प्यार है, मैं इसे जितना चाहता हूँ और ये सपोर्ट मुझे बहुत करती है, करता है, मुझे पैम्पर करता है, मेरी रिस्पेक्ट करता है, मेरी परवाह करता है, मैं खो नहीं सकता, लेकिन मैं क्या करूं, है ना, मैं क्या करूं। हो सकता है आपके पार्टनर भी डॉक्टर हो या आप डॉक्टर हो, ठीक है, कुछ व्यूअर्स आप ऐसे भी हो या आप डॉक्टर हो, कुछ आप लोग सो, सोशल मीडिया पे एक्टिव हो, कुछ लोग अपना कोचिंग वगैरह या फिर ब्यूटिशियन हो सकते हो या एडवोकेट हो सकते हो, ठीक है, या फिर आपके पार्टनर हो सकते हैं। कुछ की प्राइवेट जॉब है और किसी की गवर्नमेंट जॉब भी है, आप या आपके पार्टनर का, ठीक है। लेकिन देखा जाए डियर, यहाँ पे कुछ वर्ष आपको अपने काम पर भी फोकस नहीं है, ठीक है, आपको अपने काम पर फोकस नहीं है। दो एनर्जी है, या आपकी स्टेबिलिटी या फिर आपके करियर का ग्रोथ, ठीक है। ये कुछ वर्ष आप आगे बढ़ना चाहते हो, सीढ़ियां चढ़ना चाहते हो, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत ग्रोथ आपकी नहीं हो पा रही है और ना ही आपके पार्टनर को डिसीजन ले पा रहे हैं। अगर आपके पार्टनर किसी और के साथ बिजनेस करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को कुछ सच्चाई पता चली जो आपसे शेयर नहीं कर रहे हैं। और ये कोई है, फीमेल मुझे दिख रही है जो मैनिपुलेटिंग एनर्जी है, ठीक है।
देखिए, आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि अगर वो बात पीछे आप पर गुस्सा करते हैं, बुरा बोलते हैं, हो सकता है कभी कभी आप पर हाथ उठा देते हैं, आपकी फैमिली पेरेंट्स को भी ब्लेम करते हैं, उनको भी गालियाँ देते हैं, आपको भी गालियाँ देते हैं, गुस्से में आकर करते हैं, लेकिन इन्हें बहुत दुख होता है कि उन्होंने आपके साथ ऐसा क्यों किया, क्योंकि इसने मुझे बहुत कुछ दिया है, मेरी परवाह की है, मुझे पैम्पर किया, मेरी रिस्पेक्ट की है, फिर मैं ऐसा क्यों करता हूँ। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर, इन्होंने आप पर हाथ भी उठाया, आपको कंट्रोल करने की कोशिश की, ठीक है। कुछ व्यूअर्स आपकी इमेज खराब करने की कोशिश की है आपके पार्टनर ने, ठीक है, लेकिन आपने सहा है, आपने सहा है, आपको न्याय चाहिए, जस्टिस चाहिए, ठीक है। ये एनर्जी आपने सहा बहुत है बाबू, बहुत सहा है। आपको भी अपना प्यार चाहिए, जस्टिस चाहिए, और ये रिलेशनशिप में आप काम तो करना चाहते हो, बट कहीं ना कहीं जब टूट जाते हो तो आप मूव ऑन करने की कोशिश करते हो, लेकिन आप हर प्रॉब्लम से निकलोगे। बस खुद पर विश्वास करो, यूनिवर्स पे विश्वास करो, हेल्प मिलेगी आपको, किसी ना किसी प्रकार से आपको साइन मिलेंगे। किस तरह आपको गॉड से बात करना है, किस तरह यूनिवर्स से बात करना है, किस तरह एंजल से बात करना है, तो आपके हेल्प के साथ साथ आपको बहुत कुछ मिलेंगे। लेकिन आप बात करें, यूनिवर्स से बात करें, एंजल से बात करें, ठीक है, या अपने पार्टनर से बात करें। अगर आप स्ट्रांग हो जाओगे ना तो आपकी टेलीपैथी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है। अगर guidance आपको लेनी हो इस तरह से अपने अंदर हीलिंग करने की और अपने आप को चेंज करने की, गॉड से बात करने की, टेलीपैथी स्ट्रांग करने की, तो आप मुझसे guidance और पर्सनल रीडिंग बुक करा सकते हो, ठीक है। मैं आपको गाइड कर दूंगी, ठीक है। तो इस वक्त इस रिलेशनशिप में कुछ लोग तो हैं व्यूअर्स बहुत स्ट्रांग, बेबस हैं, नहीं चाहते हैं, लेकिन आपके पार्टनर ये समझते हैं, लेकिन जो इनको ट्रिगर होता है, निगेटिविटी जो ब्लॉकेज है, जो इनके डार्क एनर्जी है, वो इनके दिमाग में निगेटिविटी डालती है आपके खिलाफ। आप किसी और से बात करते हो, अगर इनकी फैमिली, इनके पेरेंट्स आपके खिलाफ बोल रहे हैं ये लड़की ऐसा है, ऐसी है, वो लड़का ऐसा है, वो सही नहीं है तुम्हारे लिए, हमारे ख़ानदान में ऐसा नहीं हुआ है, कोई वीडो है, कोई डिवोर्सी है, कोई सिंगल है, फादर है या सिंगल मदर है, किसी के बच्चे हैं, तो नहीं, मेरे घर में ऐसी लड़कियां या लड़के नहीं आते। तो कुछ इस तरह की ऑब्स्टिकल आ रहे हैं, लेकिन आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हो, ठीक है। आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बखूबी निभाते हो, नो डाउट। आप तो प्योर सोल हो, माइंड ब्लोइंग, आप प्योर सोल हो। ऐसे सोल को मैं कोटि कोटि नमन करती हूँ जिनके अंदर परमात्मा बैठे हैं। आप सबको मेरे तरफ से कोटि कोटि नमस्कार करती हूँ। आपके अंदर गॉड है, यूनिवर्स है, ठीक है। आप बहुत प्योर सोल हो, आप किसी का बुरा नहीं चाहते हो, लेकिन आपका बुरा सब लोग चाहते हैं, ठीक है? आप अच्छा करते हो और आपकी झोली में बुराइयाँ ही आती है। आप किस लिए अच्छा करने की कोशिश करते हो, उससे पहले आपको ट्रिगर कर दिया जाता है। आप लोगों की सपोर्ट करते हो, फिर भी आपको कोई सपोर्ट नहीं करता, इवन कि आपकी गॉसिप ही करते हैं। कोई बात नहीं, self care, self healing, confidence, खुद पर फोकस और सारी दुनिया आपको रिस्पेक्ट करेगी। थोड़ा सा आपको डिसीजन लेना होगा, अपने कॉन्फिडेंस पे काम करना होगा, है ना? चेंज कीजिए बाबू, है ना? आप बहुत प्योर सोल हो। थोड़ा खाना पीना भी ध्यान से खाएं, बाहर के सामान ज़्यादा ना खाएं। कुछ व्यूअर्स अपनी हेल्थ का थोड़ा ध्यान दें, ठीक है? अपनी जो ऑरा है उसको स्ट्रॉन्ग करें, ठीक है? क्योंकि आपके पार्टनर आपकी एनर्जी को चुराते भी हैं और ट्रिगर कर कर चले जाते जहां आप टूट कर बिखर जाते हो, ठीक है? कुछ व्यूअर्स आपको अपने रूट चक्रा पे काम करने की ज़रूरत है बाबू, है ना? रूट चक्रा आपको बहुत कुछ देगा, स्टेबिलिटी की ज़रूरत है आपको। हेल्थ इशू, ओवर थिंकिंग, ये आप कुछ भी चल रहा है तो प्लीज़ आप अपने चक्रास पे ज़रूर काम करें, ठीक है? रिलेशनशिप में भी बैलेंस आएगा, आपके लाइफ में भी खुशियाँ अबंडेंस आएगी। अगर आप निगेटिविटी यहाँ फील कर रहे हो, खुद को बदल दो, अपने इंट्यूशन की ज़रूर सुनो। मैं इतना ही कहना चाहूँगी। आप ओल्ड सोल हो, प्योर सोल हो, इसलिए मैं आप उस जो अंदर आपके जो सोल हैं, आत्मा है, वो परमात्मा है, उनको मैं कोटि कोटि नमन करती हूँ। एक्सप्रेस करना सीखिए, ठीक है? बात करना सीखिए, कॉन्फिडेंस लाइए। इनकी एनर्जी में उतार चढ़ाव होता रहता है। जब आप बदलते हो तो आपको आपके साथ न्याय होता है और आपके पार्टनर आप ही की तरफ होते हैं। लेकिन बाबू यहाँ पे कुछ लोग अपने लाइफ में चेंजेस लाइए। देखिए कुछ के पार्टनर अभी भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन आपकी वैल्यू है ये शो नहीं कर रहे हैं। इस वक्त आपके बगैर मुश्किल हो रहा है उनका अपना लाइफ में चलना, आगे बढ़ना, लेकिन इनकी एक कोशिश जारी है। एक स्टेप वो उठा रहे हैं आपके तरफ, एक स्टेप बढ़ा रहे हैं वो आपके तरफ, ठीक है? मुझे लगा बहुत नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में जो इनसिक्योर है आपका सामना ये नहीं कर रहे हैं। रिश्ते सुधारेंगे, थोड़ा सा वेट करना होगा। और कुछ ईयर्स आपके पार्टनर आपकी तरफ डिसीजन लेना चाहते हैं और आपसे मिलना चाहते हैं और मिलकर ये कुछ बात करना चाहते हैं। कुछ मीटिंग हो सकती है, लेकिन थोड़ा सा आपको अपने पार्टनर से बातचीत होती है तो थोड़ा कंट्रोल भी रहना है। ये सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं आपके तरफ बढ़ने के लिए, लेकिन यहाँ पे खुद के लिए भी काम करना है ना। खुद पर भी काम बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रॉब्लम्स है उसे भी आप let go कर सकते हो। आप मजबूर हो, डर को खत्म करो, क्योंकि डर जहाँ है, देखिए डर को खत्म करेंगे ना तो ही जीत मिलेगी।
आपका मिलन होगा। ब्लेसिंग्स है डियर, आप लोग रिलेशनशिप में ब्लेसिंग्स है। आपके पार्टनर आपको खोना नहीं चाहते हैं, अगर वो आपको रुलाते हैं तो वो भी खुश नहीं रहते हैं, उन्हें अच्छा नहीं लगता, लेकिन इस वक्त बेबस हैं। लेकिन कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर बातचीत कर रहे हैं, कुछ व्यूअर्स आप लोग रीयूनियन होने वाली है, बातचीत हो रही है और ट्रैवलिंग भी दिखाई दे रही है। कुछ व्यूअर्स आपको थोड़ा वेट करना होगा क्योंकि आपके पार्टनर को समझाया भी जा रहा है, इस रिश्ते को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसा है कि वो आपके साथ आगे भी बढ़ना चाहते हैं, यूनिवर्स अपना काम कर रहे हैं, ठीक है। खुद को वो कंट्रोल करेंगे, आपको समझेंगे जब आप अपने ऊपर प्यार करोगे। लेकिन आप उन्हें सपोर्ट करते हो, पैम्पर करते हो, रिस्पेक्ट करते हो, उनके लिए बहुत कुछ करते हो, वो ऐसा फील कर रहे हैं। तो कुछ व्यूअर्स आपके रिलेशनशिप पे चेंजेस भी आ रहे हैं और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर बदलाव भी करना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ लेटेस्ट मैं बता दूं, ठीक है, जो मुझे यहाँ पे साइन दिखाई दी मैंने बोला, फिर मैं कार्ड से देख लूंगी, है ना। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ से पहले मैं देखती हूँ नंबर्स, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ या मैरिज एनिवर्सरी या फिर आप लोग का वो दिन हो सकता है खास, ठीक है। यहाँ पे वन नंबर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सिक्स नंबर इंपॉर्टेंट है, ten number, eleven number, twelve number, thirteen, fourteen, seventeen, twenty four, twenty six, twenty eight, twenty nine, thirty. ये मुझे जो स्ट्रॉन्ग नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। और लेटर्स में बता देती हूँ, लेटर्स में एस स्ट्रांग है, एस की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, एम स्ट्रांग है, टी स्ट्रांग है, एफ एन एम भी बहुत स्ट्रांग है, F G I H D U A strong है, आर पी ए, ये मुझे बहुत स्ट्रांग लेटर्स दिख रहे हैं। और जितने मुझे साइन मिले मैंने वो बता दिया आपको, ठीक है। ये सरनेम भी हो सकते हैं, लेटर्स में सरनेम या आपके पार्टनर का लेटर नाम जो होता है उनका फर्स्ट लेटर्स हो सकता है, है ना। इस वक्त आपको व्यूअर्स कुछ स्टेप उठाने की ज़रूरत है, ठीक है। इस वक्त कुछ कार्मिक पैकेज के पैकेज की एनर्जी चल रही है, ठीक है। तो इस वक्त आप लोग को थर्टी नंबर अगर दिख रहा है तो प्लीज़ मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि आप लोग को अवेयर रहना है, ठीक है। थर्टी नंबर जो होता है वो कार्मिक से रिलेटेड होता है, तो थर्टी यानी तेरह नंबर अगर आपको दिख रहा है तो यहाँ पे आपको बिल्कुल पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है, खुद को ट्रिगर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस वक्त अवेयर रहने की ज़रूरत है, खुद को हील करने की ज़रूरत है। इस वक्त की एनर्जी आपको खुद को प्रोटेक्ट करने की एनर्जी है, ठीक है, इतना याद रखिएगा।
इलेवन इलेवन अगर देख रहे हो आप लोग तो रियूनियन के साइन दिख रहे हैं, आपके पार्टनर एकदम से चाह रहे हैं कि वो आपको मिले, ठीक है? यहाँ पे सपने पर फोकस करना, आपको सपने के थ्रू आपको मैसेज मिला, चाहे पार्टनर हो, चाहे यूनिवर्स गॉड की तरफ़ से हो। कुछ रिलेशनशिप को लेकर आपके तरफ़ कुछ guidance भी दी जा रही है सपने के थ्रू। दूरियों को तो कम करना चाह रहे हैं, दूरियाँ बढ़ गई इस वजह से ये गुस्सा कर रहे हैं, ठीक है? हो सकता है हाल में आप लोग के बीच में मीटिंग हुई हो, या हो सकता है आने वाले टाइम में मीटिंग भी हो सकती है, ठीक है? थोड़ा अवेयर रहना है, कॉन्फिडेंस रखना है, गुस्से पे काबू रखना है, फाइट नहीं करना है। इनके एनर्जी में अभी भी उतार चढ़ा है, लेकिन कुछ वर्ष आपके पार्टनर आपसे बात करना चाहते हैं। अपने खाने पीने का ध्यान दीजिए, ठीक है? एक रूटीन बनाइए आप। अगर मॉर्निंग में उठते हो तो खाने पीने की एक रूटीन बनाइए आप लोग, उससे आपके अंदर हेल्थ जो है इम्प्रूव होगी, हेल्थ इशू है तो इम्प्रूव होगी और कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। वैसा नहीं है मंथली आप फैमिली के साथ बाहर जा सकते हो, डिनर वगैरह कर सकते हो, वो अलग सी चीज़ है, लेकिन अपने रोज के रूटीन में खाने में चेंजेस लाएँ, ठीक है? देखिए भाई, आपके पार्टनर, मैंने कहा ना, अगर आपको लग रहा है कि आपके पार्टनर आपसे बात नहीं कर रहे हैं तो देखिए आपके साथ न्याय होगा बाबू। टावर मूवमेंट आया उनके लाइफ में, ठीक है? जस्टिस करेंगे, लॉसेस की एनर्जी है। देखिए मैं बता देती हूँ, आपके साथ न्याय होगा, no doubt, no doubt, no doubt, no doubt wants. यहाँ पे अर्थ साइन बहुत कम है डियर, ठीक है? आपके साथ जस्टिस होगा, न्याय होगा। कुछ लीगल इशू तक बात चली है आप लोग में यहाँ पे, ठीक है? लीगल इशू तक बात चल रही है, डिवोर्स की एनर्जी आ रही है आप लोग में, ठीक है? लेकिन आपके पर्सन नहीं चाहते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि आप चले जाओगे तो और सारे लॉसेस हो जाएँगे। अपनी फैमिली को बचा कर रखना चाहते हैं, ठीक है? ऐसी एनर्जी है, आपके तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। उनके मन में है कि अगर आपको ये खो देंगे तो इनकी लाइफ पूरी बर्बाद हो जाएगी, ठीक है? और लॉसेस होंगे, ठीक है? इस वक्त आपके पार्टनर कुछ ऐसी एनर्जी है जहाँ वो काफ़ी सोच रहे हैं, डार्क एनर्जी है, आपको खोना नहीं चाहते हैं और थर्ड पार्टी एनर्जी यहाँ बहुत स्ट्रांग जो आपके पार्टनर को ट्रिगर करी और उनके बीच में टावर मूवमेंट आया है। हो सकता है डियर यहाँ डिवोर्स की भी एनर्जी आ रही है या लीगल इशू की या प्रॉपर्टी से रिलेटेड या पैसे से रिलेटेड भी लीगल इशू चल रही है जहाँ आपके पार्टनर थर्ड पार्टी में प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पे साइन बता देती हूँ, सारे साइन हैं, ठीक है। यहाँ पे सारे साइन है, फायर है, वाटर है, अर्थ साइन है, एयर साइन है, ठीक है। और Libra, Aquarius, Gemini, Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio, Leo, Sagittarius और एरिस, ठीक है, सारे साइन है। तो देखा जाए डियर, आपके पार्टनर आपके तरफ कॉल मैसेज कर चुके हैं या फिर करने वाले हैं, ट्रैवलिंग की एनर्जी है। आपके पार्टनर आपकी तरफ ट्रैवल कर कर आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपके साथ। देखिए, अगर आपकी फैमिली हस्बैंड वाइफ है तो आपके पार्टनर आपकी तरफ आ रहे हैं। यहाँ ये दिखाई दे रहा है एक्शन की एनर्जी है, सक्सेस की एनर्जी है। यहाँ पे आपके पार्टनर आपको अपनी फैमिली को बचा कर रखना चाहते हैं, फैमिली हो, बच्चे हो, जो भी हो। अगर आप उनके लाइफ से चले जाओगे तो इनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि आपको खोना नहीं चाहते, क्योंकि थर्ड पार्टी चाहती ही है आप दोनों का दिल तोड़ना, अलग करना। तो कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर की लाइफ में कहीं ना कहीं आपके बीच में है जो वो नहीं चाहती। और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर देखिए एक्शन, एक्शन में है, ठीक है, एक्शन हो रहा है, कुछ पॉजिटिव, कुछ गुड न्यूज मिलने वाला है, ठीक है। और यहाँ रीयूनियन के साइन दिखाई दे रहे हैं, आप एक दूसरे के काउंटर पार्ट हो। यहाँ भी निकला है डियर टू ऑफ कप्स की एनर्जी, इस रिश्ते को सोच रहे हैं, इस रिश्ते को लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं, रीयूनियन चाह रहे हैं, एक्शन लेना चाहते हैं। और यहाँ पे आपके पार्टनर कहा जाए तो इस वक्त आपके पार्टनर थर्ड पार्टी से रिलेटेड बातें बहुत छुपा रहे हैं, ठीक है, बहुत छुपा रहे हैं। और वो क्यों छुपा रहे हैं? वो नहीं चाहते हैं कि वो अब आपका दिल तोड़ें। थ्री ऑफ सोर्ड्स, ठीक है। अगर आप अनमैरिड हो या जो भी हो डियर, जो भी व्यूअर्स हैं, अगर आपके पार्टनर की फैमिली है तो हो सकता है कि उनके लाइफ में वो रिश्ता टॉक्सिक भी हो सकता है, थर्ड पार्टी जहां उनके बीच भी प्रॉब्लम्स आए, ये उनकी एनर्जी है जो आपके पार्टनर मैरिड है, ठीक है। लेकिन ये पर्सन डर रहे हैं, ये पर्सन डर रहे हैं, खोना नहीं चाहते हैं आपको। और ये क्या छुपा रहे हैं? अपने लाइफ की परेशानियां, थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम्स, इनके बीच में फाइटिंग, लॉसेस, लीगल इशू, धमकी देना, मैनिपुलेट करना, पैसे से रिलेटेड, पैसे से रिलेटेड और प्रॉपर्टी से रिलेटेड, डिवोर्स से रिलेटेड। लेकिन सच पूछिए तो आपके पार्टनर ये जो बातें छुपा रहे हैं वो इसलिए छुपा रहे हैं कि आपको पेन नहीं देना चाहते हैं, आपको दर्द नहीं देना चाहते हैं। वैसे इन्होंने आपको बहुत कुछ दिया है जो दर्द ही दर्द दिया है, लेकिन आपने इनकी बहुत रिस्पेक्ट की है, बहुत केयर किया है, बहुत पैम्पर किया है, बहुत सपोर्ट किया है। अब और नहीं, आपकी प्रार्थना सुनी जा रही है, ठीक है। तो बहुत व्यूअर्स आपकी रियूनियन होने वाली है, ठीक है। तो be positive, be strong, action की एनर्जी है यहाँ पे। लेकिन अगर जो बातें आपसे पार्टनर छुपा रहे हैं उन्हें कुरेदने की कोशिश ना करें, नहीं तो आप दोनों का रिश्ता टूट जाएगा, ठीक है। फाइटिंग हो सकती है, आपके दोनों के बीच में टावर मूवमेंट आ सकता है, ठीक है। प्रेशर है, बहुत व्यूअर्स आप लोग की रियूनियन हो रही है, बातचीत हो रही है। कुछ व्यूअर्स आप वेट कीजिए, आपके पार्टनर में सुधार होता हुआ नजर आ रहा है इस रिश्ते को लेकर, ठीक है। Be positive, be strong.
घबराइए नहीं, सब कुछ अच्छा होगा, मंगल ही मंगल होगा। मेरे guidance को फॉलो करें और लाइफ को चेंज करें, सब कुछ अच्छा होगा। खाने पीने, अपने करियर, अपने फाइनेंस या अपनी फिगर, सब पर फोकस करें। रिश्ते तो ऐसे सुधर जाएँगे जब आप अपने आप को बदल दोगे। एक नई शुरुआत होने जा रही है। कुछ वर्ष थोड़ा सा वेट कीजिए, खुद को कंट्रोल कीजिए। माफ़ी की एनर्जी में आओ बेटा। जिसको माफ़ करते हैं आपको मल्टीप्लाई करके आपके लाइफ में खुशियां आती है। वो बंदा आपके सामने गिर गिराता है अगर उसे दिल से माफ़ करते हो। ओम नमः शिवाय, जय श्री हनुमान, सीताराम। रिश्ते को सुधारने के लिए, लाइफ में आगे बढ़ने के लिए आपको कुछ मंत्र मैं बता देती हूँ। गायत्री मंत्र, हनुमान चालीसा, रेत तारा मंत्रा, ठीक है, नमः शिवाय का जाप, ओम क्लीं कृष्णाय नमः। तो ये सब आप जाप करते हो तो आपके लाइफ में चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। अगर आप अलग रिलीजन के हो बाबू, तो आप अपने रिलीजन के आप गॉड को, अपने जो भी आप प्रेयर प्रार्थना करते हो उनको भी आप कीजिए, है ना, तो आगे बढ़ोगे। ऐसे आपकी गलतियों में भी सुधार आएगी। ट्रिगर जो आपको कर रहा है वो आपके दिलो दिमाग से निकलने लगेगा, आपका ऑरा स्ट्रांग होएगा, है ना। इलेवन इलेवन की एनर्जी रीयूनियन होने वाली है और बी पॉजिटिव, बी स्ट्रांग, अपना ख्याल रखें। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much and God bless you.